नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ममता तिवारी और आप सभी का स्वागत करती हूं मेरे चैनल mamtasway में। कैसे हैं आप सब, तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव हमेशा की तरह ज़रूर लिखे। तो चलिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि जितनी भी महिलाएं हैं उनको कौन से कार्य, जैसे कि क्या हम सोमवार के दिन बाल धो सकते हैं दीदी, अगर किसी कारणवश सोमवार को धोना पड़ जाए तो धोना क्या शुभ है कि नहीं है, धोएं कि ना धोएं। पहला व्रत अगर छूट गया है तो क्या दूसरे से फिर से सावन का व्रत कर सकते हैं, पति पूजा नहीं कर रहे हैं तो क्या करें। तो इसी प्रकार के कई ऐसे महत्वपूर्ण बातें आज हम इस वीडियो में जानेंगे, तो आप बने रहिए मेरे साथ मेरे चैनल पर। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आप सभी के पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहली बात है कि क्या हम सावन में व्रत हमारा पहला, अगर हम अशुद्ध थे दीदी, हम व्रत नहीं किए हैं तो क्या दूसरा व्रत हम फिर कर सकते हैं? पहला अगर छूट गया है तो, तो बिल्कुल कर सकते हैं। देखिए, पहला भी आपको छोड़नी नहीं चाहिए। पूजा नहीं किए रहते व्रत रख सकते थे, चार व्रत ही थे इस साल, तो आप चाहते तो रख सकते थे, लेकिन मान लीजिए आप लोगों का छूट गया है तो आप दूसरा भी, दूसरे से भी शुरू कर सकती हैं, क्योंकि अभी भी तीन है। जिसका पहला अगर ख़राब हो जाता है तो फिर दूसरा मतलब कर सकते हैं, जिसका दूसरा ख़राब हो जाता है तो पहला करते हैं। चार है तो कोई ना कोई तो ख़राब ही होता है, तो इसलिए छोड़नी नहीं चाहिए। भले ही आप पूजा ना करें लेकिन व्रत रख सकते हैं, ठीक है, पीरियड है तो भी, तो आप इस प्रकार से कर सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं है, अगले से व्रत रखिएगा। दूसरी चीज़ क्या है कि, कि दीदी हम आ, मतलब सोमवार के दिन किसी कारणवश क्या हम बाल धो सकते हैं या अशुद्ध हैं या हमने कुछ खा लिया गलती से, लहसुन प्याज खा लिए हैं तो अब हम क्या करें। आप लोग बहुत जल्द घबरा जाती हैं, दीदी जल्दी उपाय बताइए, कैसे करें क्या करें। तो देखिए, एक तो बचा कर रहनी है, लेकिन एक महीने का बात है, कभी-कभी गलती से सच में बाहर कुछ जाते हैं तो हम खा लेते हैं, ध्यान नहीं आता। तो देखिए, जो ही व्रत करते हैं, छठ पूजा हो, करवा चौथ हो, तीज का व्रत हो, सभी व्रत में नियम है कि एक दिन पहले ही नहाए खाए होता है, ठीक है। और व्रत के दिन बाल धोना बिल्कुल शुभ नहीं माना जाता और सुहागिन महिलाओं को खास तौर से ध्यान इन बातों का रखनी चाहिए। लेकिन सावन के महीने में हमें चार चार व्रत रखने हैं। तो देखिए, अगर कोशिश कीजिए कि व्रत के दिन ना धोएं तो ज़्यादा बेहतर है, लेकिन मान लीजिए कभी मजबूरी पड़ जाए, अशुद्ध है, अशुद्ध है तो धोना ही है, बिल्कुल दिक्कत नहीं है। आप जो है संडे को नियम कर लीजिएगा, क्योंकि मंडे को पीरियड का बाल नहीं धोते हैं, तो इसलिए संडे को आप लोग थोड़ा सा लट धो लीजिएगा, जो कि मैं कई बार बता चुकी हूँ, नियम कर लीजिएगा। और मंडे को आप अच्छे से बाल धोकर शैम्पू साबुन लगा के आप नहा सकती हैं और नहा कर आप मंदिर जा सकती हैं। अगर उस दिन आपका सिक्स डेज भी हो जाता है तो आप मंदिर जाइएगा, ठीक है। ऐसे नियम है कि सातवें दिन से ही पूजा करनी चाहिए, लेकिन कोई बात नहीं, अगर छठे दिन भी आप सही हो गए हैं तो आप बाल धोकर नहाकर पूजा कर सकती हैं। तो आप लोग बाल धो लीजिएगा, बहुत ज़रूरत पड़े तो मंडे को भी बाल धोते हैं। अगर नॉर्मल भी बिना पीरियड का भी अगर किसी कारणवश धोना पड़े, हम सोमवार के व्रत में शिवरात्रि में धोते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग टेंशन मत लीजिएगा। तो ये भी हो गया। अगली चीज़ क्या है कि दीदी हम पूजा करने के लायक नहीं और पति हमारे जो है पूजा नहीं कर रहे हैं सावन में, इस प्रकार से ये नहीं करते वो नहीं, तो देखिए पति लोग वैसे भी पूजा पाठ थोड़ा कम ही करते हैं, बिजी रहते हैं। महिलाओं, महिलाएं ही मतलब अधिकतर पूजा पाठ करती हैं, घर के नियम धर्म तो वही अपनाती हैं, सच बात है। और बहुत ऐसे पति भी हैं जो कि महिलाएं ही कम करती हैं और पति लोग बहुत अधिक पूजा करते हैं। तो इसलिए मान लीजिए आपके पति बिजी हैं या ऑफिस जाना है, ड्यूटी जाना है, अपने काम पे जाना है, समय नहीं है तो नहीं पूजा कर रहे हैं, आपको करने लायक नहीं है, तो कोई बात नहीं, बच्चे से ना मैं बता चुकी हूँ ना, घंटी वगैरह बजवा दीजिए। अगर बच्चा दीपक और अगरबत्ती जलाने के लायक है, धूप बत्ती, तो जलवा दीजिए। अगर वो भी नहीं है तो बस घंटी बजवा दीजिए, आपका, आपके घर का नियम धर्म और पूजा हो जाएगा। और मान लीजिए अगर आप सही हैं और पति आप बोल रहे हैं कि अभिषेक नहीं करते, मंदिर नहीं जाते, पूजा नहीं करते, तो दीदी हम क्या करें, बात नहीं सुनते हैं, ठीक है, नहीं करते हैं ना, तो शादी के बाद देखिए यही कहा जाता है ना, जब तक शादी नहीं होती है लड़का ना जो पति हैं आपके, वो अपने माँ बाप के भाग्य से बढ़ते हैं, माँ के कर्तव्य से। शादी के बाद ना पति जो हैं पत्नियों के अच्छे कर्म और अच्छे पूजा पाठ से वो आगे बढ़ते हैं। तो जो आप पूजा पाठ करती हैं ना, वो आपके पति को उसका पूरा लाभ मिलता है। ऐसा मत सोचिए कि आप पूजा करें और पति को उसका लाभ ही ना मिले, ना, पत्नी करती है ना, जो ही अच्छे कर्म करती है, पूजा पाठ नियम धर्म को अपनाती है, तो उसका पूरा फल जो है ना आपके पति को भी प्राप्त होता है। तो आप लोग चिंता ना करें कि ये नहीं जलाभिषेक करते हैं, नहीं मंदिर जाते हैं, टेंशन ना लें, आप, आप कीजिएगा, आपके पति को पक्का फल मिलेगा, ठीक है। शादी के बाद पत्नियां करती हैं और सारा फल आपके पति के भी झोली में जाता है, जितना आपको मिलता है उतना उन्हीं, उनको भी मिलता है। तो इसलिए आप कोई बात नहीं, नहीं करते हैं तो जोर ज़बरदस्ती ना करें, नहीं तो उनके ऊपर भी पाप चढ़ाएंगे। अगर आप बोलेंगे ऐसा कीजिए और वो बोलेंगे कि नहीं करेंगे तो फिर पाप लगेगा कि नहीं। तो इसलिए कभी भी आप किसी को जोर ज़बरदस्ती ना करें।
अगला नियम क्या है कि देखिए, प्रसाद है सावन का, जो कि मैं बता चुकी हूँ कि शिवलिंग के ऊपर से नहीं खानी है। लेकिन मान लीजिए पीरियड भी अगर आपका है और कोई मंदिर से ला के आपको प्रसाद देता है ना, तो पीरियड में भी कभी प्रसाद किसी भी देवी देवता का नहीं खानी चाहिए, लेकिन मना भी नहीं करनी चाहिए। मना क्यों नहीं करनी चाहिए कि प्रसाद का अपमान होगा, तो आपको क्या करनी है कि प्रणाम कर लेनी है, दोनों हाथ जोड़ के माफ़ी मांग के कि माफ़ कीजिएगा, नहीं लेंगे, मतलब माफ़ कीजिए, बस प्रणाम कर लीजिए, भगवान को बुरा नहीं लगता। तो प्रसाद को भी पीरियड में ना खाएं। शिव जी का चढ़ा हुआ प्रसाद हो या कैसा भी प्रसाद हो, मान लीजिए आपकी सास गई है मंदिर या आपके हस्बैंड ला के देते हैं, तो तीन दिन तक तो प्रसाद भी आपको भगवान का नहीं खानी चाहिए। और शिव जी के ऊपर से पक्का प्रसाद लेकर अपने पति बच्चों को ना दे तो ज़्यादा बेहतर है। साथ में अपने थाली में जो ले गई हैं चढ़ाइएगा मत, वो जब वापस लाती हैं तो उसी को प्रसाद के रूप में आप लोग ग्रहण कीजिएगा। मैं कई बार बता चुकी हूँ, लेकिन फिर भी आप लोग डाउट पूछते हैं, दीदी नारियल चढ़ाए हैं तो ले लें, ये फल चढ़ाए हैं तो क्या उसको वापस ना लें, मिठाई चढ़ा, थोड़ा बहुत चढ़ाइए, पूरा मत चढ़ा दीजिए, थोड़ा सा चढ़ाकर और आप वापस लेकर आ जाइए। माता पार्वती को चढ़ा लीजिए, नंदी जी को चढ़ा लीजिए और चढ़ाकर वो प्रसाद आप खाइए ना। लेकिन शिव जी का चढ़ा हुआ प्रसाद नहीं खाते हैं, शुभ नहीं माना जाता, किसी के लिए भी सही नहीं होता है, ठीक है। तो इस बात का भी आप लोग ध्यान रखिएगा। अगली चीज़ क्या है कि सेंधा नमक खाएं कि नहीं खाएं। तो देखिए, मैं तो कहूँगी जो चार दिन का ही व्रत रखे हैं उन्हें तो केवल फलहार पे ही रहना चाहिए, मीठी चीज़ें खा लें, साबूदाना वगैरह खा लें, लेकिन सेंधा नमक नहीं खानी चाहिए। रह गई बात कि मान लीजिए किसी को डायबिटीज़ है, किसी को शुगर का प्रॉब्लम है, तो वो तो मीठा भी उनको नुकसान करेगा, तो आप सेंधा नमक खाइएगा। टेंशन मत लीजिएगा कि नमक खाएं ना खाएं, सोमवारी में नहीं खाया जाता, हम क्या करें। आप आराम से सेंधा नमक खा सकते हैं। और मेरे सावन के ना वीडियो का प्लेलिस्ट चैनल पे है, बहुत सारे वीडियोज हैं, आपको उससे बहुत लाभ मिलेगा, अगर चाहें तो चेकआउट कर सकते हैं। अगली चीज़ क्या है, आप लोग पूछ रहे थे कि दीदी हमारे शाम को जैसे हमें कुछ खाना है तो क्या वो चीज़ें हम पहले भगवान को भोग लगा सकते हैं, उसके बाद हम ग्रहण करें? तो हाँ, वो तो और भी अच्छी बात है, वो तो प्रसाद स्वरूप में आप खाएं तो और भी अच्छी बात है। जो ही बनाए फलहार अपने लिए, आप वो सेंधा नमक डाल के बनाती हैं तो भी, या वो मीठा प्रसाद बनाती हैं, मतलब अनाज वाला नहीं, जैसे कि अनाज वाला भी जो पूरे महीने का व्रत रखते हैं वो अनाज भी खाते हैं, ठीक है। जो सोमवार व्रत रखते हैं वही अनाज नहीं खाते हैं। तो मान लीजिए साबूदाना का खीर बनाई है या कुछ और भी बनाई है, चावल का ही खीर बनाई है, तो आप लोग भगवान को प्रदोष काल में पहले भोग लगा लेते हैं और भोग लगाने के बाद ही अगर उस प्रसाद को आप प्रसाद के रूप में ग्रहण करती हैं, बच्चों को देती हैं तो और भी बेहतर है। तो हाँ, आप भोग लगा सकती हैं। आप लोग पूछे थे कि मंदिर नहीं जा सकते तो घर में भोग लगा सकते हैं, बिल्कुल लगा सकती हैं, इससे तो बेहतर कुछ होगा ही नहीं। लेकिन तुलसी पत्ता मत डालिएगा, ध्यान रखिएगा, क्योंकि हमारे दिमाग से निकल जाता है और हम क्या करते हैं ना, भोग में पक्का तुलसी जी डाल देते हैं, तुलसी जी का पत्र लेकर डाल देते हैं कि भोग अच्छे से मतलब ना जाता है। प्रसाद में अगर डाल कर हम भोग लगाएं तो विष्णु भगवान को लगाया जाता है, शिव जी को मत लगाइएगा। बहुत होगा तो फूल जो भगवान को हम चढ़ाए रहते हैं ना, उसमें से थोड़ा सा तोड़ के प्रसाद में आप डाल सकते हैं। तो इस प्रकार से ये भी हो गया, ठीक है। और सावन में ध्यान क्या रखनी है, थोड़ा सा सज संवर के रहिएगा जी, पीरियड में नहीं। आप लोग पूछते हैं दीदी पीरियड में सावन में मांग कैसे भरे क्या? देखिए सावन हो या ऐसे नॉर्मल दिन हो, पीरियड पीरियड ही है, उसमें आ, मतलब ये सब चीज़ें ना छुएँ तो ज़्यादा बेहतर है। सुहाग की चीज़ें ना छुएँ, मजबूरी में छू सकते हैं, ये भी बता दूँ। मान लीजिए आपको कहीं जाना पड़ रहा है या कुछ ऐसा पड़ जाए तो हम मजबूरी में छू सकते हैं, सिंदूर अशुद्ध नहीं होता है, लेकिन बच्चे तो बचानी ही चाहिए, कोशिश कीजिए कि आपसे बचे। तो वो सावन चल रहा है तो ऐसा नहीं कि सावन में मांग भरनी है तो हम पीरियड में भी भरेंगे, पीरियड में नहीं लगानी है, बचा कर रहनी है। ठीक हो जाने के बाद तीसरे चौथे दिन बाल धोने के बाद आप सिंदूर बिंदी काजल सब लगा सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो समझ में आ गया सारी बातें आप लोग को। अब किसी बात का मुझे लग रहा है कि डाउट नहीं होगा। और सज संवर के सावन में रहिएगा, मेहंदी वगैरह पक्का लगा लीजिएगा, भूलिएगा मत। और जो मैं बोली हूँ कि अपने पति को प्रणाम करने के लिए, तो ज़रूर कीजिएगा, बिल्कुल मत भूलिएगा। हमारे शिव जी से बड़ा हमारे लिए कुछ भी नहीं होना चाहिए। हमारे घर के पति ही हमारे परमेश्वर है, पहले उनका आशीर्वाद ज़रूर हर व्रत के दिन लीजिएगा। बाकी भगवान जी का भी हमें लेनी है, लेकिन पति को सबसे पहले, ठीक है। तो यही सब कुछ नियम थी, बातें थी, आप लोग के डाउट थे, सब कुछ मैंने क्लियर कर दिया। आशा करती हूँ, उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो से आप लोगों को बहुत अधिक लाभ मिलेगा। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और जहाँ कहीं भी रहिए खूब खुश रहिए। ओम नमः शिवाय।